जितनी भी राजनीतिक पार्टियाँ हैं बहुत अच्छी तरह जानती हैं कि केजरीवाल किस तरह से गिरगिट की तरह रंग बदलते हैं, वो अपने हिसाब से काम करते हैं, किसी के हिसाब से नहीं करते। तो राजनीतिक पार्टियाँ उनके बहकावे में नहीं आएँगी। लोग इस इनका साथ नहीं देंगे, मिलने ये जरूर गए मगर ये कुछ नहीं कर पाएँगे। लोकसभा से तो बिल पास हो, हो ही जाएगा और राज्यसभा में बड़े आराम से होगा, इनके साथ कोई भी खड़े होने वाला नहीं। ममता बनर्जी के काफी मंत्री ऐसे हैं जो काले धन के घोटाले में जेल में बंद जा चुके हैं, उनके घरों से ट्रक भर भर के नोट निकले हैं और ममता बनर्जी खुद एक तानाशाह मुख्यमंत्री हैं। क्या हालत उन्होंने बंगाल की बना रखी है, अगर उनके खिलाफ कोई कुछ कह दे तो सीधा या तो उसको घर में आती उसकी बहन बेटियों के साथ है। तो ममता बनर्जी जिस तरह से केजरीवाल तानाशाह दिखाते हैं वैसे ही ममता भी तानाशाह, तो तानाशाह तानाशाह जरूर एक हो सकते हैं, मगर जो बुद्धिजीवी राजनीतिक है वो कभी केजरीवाल के साथ खड़ा नहीं होगा। तो सरकार का जो काम है, सरकार का जो अपना अधिकार है वो सरकार दिखा, उसने सरकार ने जो किया अच्छा किया है, क्योंकि केजरीवाल जैसे एक तानाशाह मुख्यमंत्री को अगर यहाँ पूर्ण अधिकार दे दिए जाएँगे तो दिल्ली बर्बाद हो जाएगी।
सर, केंद्र सरकार के द्वारा लाए गए अध्यादेश को लेकर आज दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal जो हैं वो ये कह रहे हैं कि हम इस अध्यादेश को राज्यसभा में कानून नहीं बनने देंगे और इसीलिए वो ममता बनर्जी, उद्धव ठाकरे तमाम विपक्षी पार्टियों से मुलाकात कर रहे हैं और उन्हें कन्विंस कर रहे हैं कि केंद्र सरकार के द्वारा लाए गए अध्यादेश को कानून ना बनने दें। किस तरीके से देख रहे हैं इन तमाम प्रक्रिया को, प्रक्रियाओं को जो दिल्ली सरकार द्वारा और दिल्ली के मुख्यमंत्री के द्वारा की जा रही है?
सरिन, आपने देखा होगा दिल्ली में पहले भी बहुत सी सरकारें रही हैं, तमाम मुख्यमंत्री आए और बेहतरीन दिल्ली में काम किया है, मगर जब से केजरीवाल एक अनपॉलिटिशियन इंसान आया है, अपने आप को सर्वेसर्वा मानता है, बाकी सबको समझता है कि ये तो सब लोग कुछ जानते ही नहीं, हम ही सब जानते हैं। तो इसने ऐसी प्रॉब्लम क्रिएट कर रखी है कि सरकार के साथ इसकी बनी ही नहीं है। आज नौ साल से अधिक हो गए, कभी भी इसकी सरकार के साथ कोऑर्डिनेट करके नहीं चला है, ये अपने आप को सुपर मानता रहा। अब इसको ये सोचना चाहिए कि दिल्ली एक पूर्ण राज्य नहीं है, यह यूनियन टेरिटरी है, और यूनियन टेरिटरी में जो है ना, जो सीएम होता है उसको पूर्ण अधिकार नहीं होते। यहाँ उसको एलजी जो लेफ्टिनेंट गवर्नर होता है उसके साथ कोऑर्डिनेट करके चलना पड़ता है, दोनों मिलकर काम करते हैं। और तीसरी बात यहाँ पर क्या है कि यहाँ सेंट्रल गवर्नमेंट का भी हस्तक्षेप है, क्योंकि देश की राजधानी है, देश की राजधानी है तो यहाँ राष्ट्रपति भी रहते हैं दिल्ली के अंदर, प्रधानमंत्री भी दिल्ली में रहता है, पूरी केंद्रीय कैबिनेट यहाँ दिल्ली में रहती है। और सबसे बड़ी बात है कि हर देश की एमएनसी हमारे इसी दिल्ली में है। तो इस दिल्ली के ऊपर तो बहुत ध्यान रख के बात करना पड़ेगी। और केजरीवाल एक ऐसा इंसान है कि जिसका जो किसी को कुछ समझता ही नहीं है, सिर्फ अपने आप को मानता है कि हम ही सब कुछ सुपर है। और जिस तरह से दिल्ली में जो हालात उन्होंने किए हैं, नौ साल हो गए, नौ साल में देखिए आप दिल्ली की क्या स्थिति बना दी है। आज रोडें टूटी पड़ी है और पीने के लिए अच्छा पानी मिल नहीं रहा है, पॉल्यूशन हटाया नहीं है, जमुना साफ कराई नहीं है और यहाँ जिस जिस तरह से उनकी जो सरकार की व्यवस्था है वो दुनिया जान रही है। सरकार किस तरह से डेली उनके मंत्री जेल में जा रहे हैं, स्वास्थ्य मंत्री उनका आज दो साल के लगभग होने जा रहे हैं, जेल में बंद है, उनका उप मुख्यमंत्री आज जेल में है तीन महीना से और सीएम खुद जेल में जाने वाले हैं। तो ऐसे शख्स जो है ना चाहे कि हम दिल्ली हमारे हाथ में पूर्ण रूप से दे दी जाए तो आप सोचिए वो दिल्ली की क्या हालत बनाएगा।
सर, इसी के साथ अगर वो विपक्षी पार्टियों से मुलाकात कर रहे हैं तो कितना प्रभाव जो है इसका राज्यसभा में रहेगा, क्योंकि लोकसभा में तो केंद्र सरकार के पास पूर्ण बहुमत है। अगर बात करें राज्यसभा की, जिसको लेकर आज दिल्ली के मुख्यमंत्री arvindkejriwal लगातार प्लानिंग कर रहे हैं कि इस अध्यादेश को कानून ना बनने दिया जाए, जिस तरीके से वो आईएएस और तमाम आईआरएस अफसरों का तबादला कर रहे थे supreme court के फैसले के बाद।
बहुत अच्छी बात है सर, जितनी भी राजनीतिक पार्टियाँ हैं बहुत अच्छी तरह जानती हैं कि केजरीवाल किस तरह से गिरगिट की तरह रंग बदलते हैं, वो अपने हिसाब से काम करते हैं, किसी के हिसाब से नहीं करते। तो राजनीतिक पार्टियाँ उनके बहकावे में नहीं आएँगी। ठीक है, कुछ एक पार्टियाँ दे, उनका साथ दे सकती हैं, क्योंकि ये केजरीवाल भी पूरे भ्रष्टाचार में डूबे हुए हैं और आज जेल के मुआयने पे खड़े हैं, ईडी और सीबीआई ने शिकंजा कस रखा है। ऐसे और भी अन्य पार्टियाँ हैं तो वो पार्टियाँ इनके साथ जरूर आएँगी। मगर जो दिल्ली की वास्तविक स्थिति समझती है कि दिल्ली में केजरीवाल सीएम का और लेफ्टिनेंट गवर्नर की बराबर की पावर है और दोनों मिलके ही इस दिल्ली को चला सकते हैं। तो इसीलिए मैं लोग इस इनका साथ नहीं देंगे, मिलने ये जरूर गए मगर ये कुछ नहीं कर पाएँगे। लोकसभा से तो बिल पास हो, हो ही जाएगा और राज्यसभा में बड़े आराम से होगा, इनके साथ कोई भी खड़े होने वाला नहीं है।
ममता बनर्जी और उद्धव ठाकरे से मीटिंग जो है वो कितने मायने रखती है सर, क्योंकि यही दो, यही तमाम पार्टियाँ हैं जो कि 2024 के चुनावों की भी एकजुटता दिखाने की कोशिश कर रही हैं।
सरीन, आपने देखा होगा ममता बनर्जी के काफी मंत्री ऐसे हैं जो काले धन के घोटाले में जेल में बंद जा चुके हैं, उनके घरों से ट्रक भर भर के नोट निकले हैं और ममता बनर्जी खुद एक तानाशाह मुख्यमंत्री हैं। क्या हालत उन्होंने बंगाल की बना रखी है, अगर उनके खिलाफ कोई कुछ कह दे तो सीधा या तो उसको घर में आती उसकी बहन बेटियों के साथ है। तो ममता बनर्जी जिस तरह से केजरीवाल तानाशाह दिखाते हैं वैसे ही ममता भी तानाशाह, तो तानाशाह तानाशाह जरूर एक हो सकते हैं, मगर जो बुद्धिजीवी राजनीतिक है वो कभी केजरीवाल के साथ खड़ा नहीं होगा।
सर, इसी के साथ एक तरफ अध्यादेश को लेकर aam aadmi party जो है वो विरोध कर रही है, दिल्ली के मुख्यमंत्री लगातार राजनीतिक पार्टियों से मीटिंग कर रहे हैं और इन्हीं मुख्यमंत्री की तरफ से अध्यादेश को लेकर कहा गया था कि supreme court तो आ, supreme court की बात भी नहीं मान रही है, है, है केंद्र सरकार, संविधान और लोकतंत्र पे नहीं चल रही है।
हाँ, बहुत अच्छी बात आपने कही। आपने देखा होगा कि ये ये सरकार का अपना एक अधिकार है कोर्ट का अधिकार अपना है, सरकार का अधिकार अपना है। अगर कहीं केंद्र सरकार को लगता है क्योंकि उसे देश चलाना है और न्यायपालिका को सिर्फ कानून व्यवस्था जो है उसको देखना है, तो सरकार को लगता है कि कहीं कानून गलत हो रहा है, supreme court उस पर डिसीजन ठीक से नहीं ले पा रहा है, तो ये सरकार का बिल्कुल उसका अपना अधिकार है कि उस पर अध्यादेश ला के और उस कानून को बदल सकते हैं। और ये पहली बार नहीं हुआ है, पिछली भी काफी सरकारें इस तरह के अध्यादेश ला के और कानून को पलट चुकी हैं।
सर, इसी के साथ अगर बात करें तो ये भी कहा जा रहा है कि जानबूझकर ये अध्यादेश लाया गया है जब कोर्टें बंद हो गई हैं और हम एक जुलाई को जाकर केंद्र सरकार के इस अध्यादेश को supreme court में चुनौती देंगे।
नहीं, वो उनका अधिकार है, बिल्कुल जाएं दें, मगर सरकार का जो काम है, सरकार का जो अपना अधिकार है वो सरकार दिखा, उसने सरकार ने जो किया अच्छा किया है। क्योंकि केजरीवाल जैसे एक तानाशाह मुख्यमंत्री को अगर यहाँ पूर्ण अधिकार दे दिए जाएंगे तो दिल्ली बर्बाद हो जाएगी। कि केजरीवाल जिस तरह से उन्होंने दिल्ली में घोटाला किया है, एक सौ पाँच पाँच करोड़ रुपए उन्होंने अपने मकान में लगा दिए। आप सोचिए कि जिसके जो कह रहा है कि मैं आम आदमी का नेता हूं, जब बाहर निकलते हैं तो दो रुपए का पेन लगा लेते हैं, डेढ़ सौ रुपए की शर्ट पहन लेते हैं, पैर में हवाई चप्पल पहन लेते हैं, और वही केजरीवाल आम जनता के पैसे से घर के अंदर पांच लाख के टॉयलेट सीट लगवा रहे हैं। सोचिए आप, आठ आठ लाख के पर्दे लगवा रहे हैं, एक एक करोड़ का टीवी लगवा रहे हैं। तो ये कहां से आम आदमी है? ये तो आम नहीं है, तो प्रिंस हो गए हिंदुस्तान के। तो ऐसे प्रिंसों के हाथ में अगर दिल्ली की सत्ता पूर्ण रूप से दे दी जाएगी, दिल्ली में कुछ बचेगा नहीं, दिल्ली को बेच के और ये कहाँ निकल जाएंगे पता नहीं चलेगा।
दिल्ली के मुख्यमंत्री arvindkejriwal ने कहा कि जिस तरीके के हालात अब BJP के हैं, हमें नहीं लगता कि 2024 में सात सांसद भी ये दिल्ली से जीत पाएंगे, क्योंकि दिल्ली की जनता नाराज है केंद्र सरकार की तरफ से, लगातार हमें रोका जा रहा है काम करने से।
केजरीवाल जी, आप बताइए, आपने अभी तक काम करे कितने हैं? आपको नौ साल हो गए दिल्ली के अंदर, एक आप काम करा दो जो आपने अब गिना दो कि आपने जो किया हो। लूटने के अलावा आप जो एक अच्छी शराब नीति हुआ करती थी, जो नारकोटिक हिसाब से थी, उसको आपने बदल के प्राइवेट एजेंसी बना दिया और उसमें आपने कई करोड़ों का घोटाला किया, हजारों करोड़ों का। इसी तरह से आपने जल बोर्ड में इतना बड़ा घोटाला किया, बहुत ज्यादा, और जमुना साफ फिर भी नहीं हुई। इसी तरह से आपने पॉल्यूशन के नाम से बहुत बड़ा एक फंड लिया, मगर पॉल्यूशन साफ नहीं हुआ। तो आपने काम किया क्यों? शिक्षा का बहुत बड़ा ये ढोल पीटते थे कि हमने बहुत अच्छी शिक्षा कर दी, हमने बहुत अच्छे स्कूल बनवा दिए। आज दिन तक दिल्ली में बन, केजरीवाल सरकार का बनाया हुआ एक सिंगल स्कूल नहीं है। उन्हीं स्कूलों को रिपेयर करा के और उनका खर्चा सौ गुना ज़्यादा दिखा दिया है। तो इन्होंने आज दिन तक सिर्फ लूटने का काम किया है। दिल्ली की जनता का जो पैसा है टैक्स के माध्यम आता है और केजरीवाल ने इसके अलावा कोई कार्य नहीं किया है।
सर, इसी के साथ तमाम जो अधिकारी हैं उन्होंने दिल्ली के उपराज्यपाल को पत्र लिखा है और ये जानकारी दी है कि supreme court के ऑर्डर के बाद किस तरीके से हैरेसमेंट की गई है उन तमाम अधिकारियों के साथ दिल्ली सरकार के द्वारा और मंत्री Saurabh Bharadwaj के द्वारा। तो इस कदम को कैसे देख रहे हैं आप, जो आईआरएस अधिकारियों ने, आईएएस अधिकारियों ने आरोप लगाए दिल्ली सरकार के ऊपर कि किस तरीके से बदतमीजी और उनके परिवार को गाली गलौच और उनके करियर को खत्म करने तक की धमकियां aam aadmi party सरकार के मंत्रियों की तरफ से दी गई?
मैंने आपको पहले ही कहा कि केजरीवाल सरकार में जो मंत्री हैं सारे अनभिज्ञ हैं। पहली बार वो राजनीति में आए और झूठे लोभ लुहाने वादे करके सरकार ने और चुनाव जीत लिया और मंत्री बन गए। उनको राजनीति कोई अनुभव नहीं है, तो वो चुनाव जीतते ये समझते हैं कि अब तो जो कुछ हूं मैं हूं, हमसे बड़ा कोई दिल्ली में है ही नहीं। तो वो ना आईएएस अधिकारियों को समझते हैं, ना वो लॉ एंड ऑर्डर को मानते हैं। वो तो सिर्फ अपने आप को समझ बैठे कि हम ही सब कुछ हैं। जनाब, आप कुछ भी नहीं हो। आपको जनता ने एक व्यवस्था दी है, आपको एक प्लेटफॉर्म जनता ने दिया है कि आप हमारे यहाँ दिल्ली की कानून व्यवस्था संभालिए, हमारे हितों की रक्षा करिए। मगर आप तो उनके हितों की रक्षा ना करके आप तो लूटने लग गए। तो जनता आपकी बार इनको जरूर उठा के फेंक देगी और ऐसा फेंकेगी कि केजरीवाल का दिल्ली से नामो निशान ही खत्म हो जाएगा।